हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में आपको यह बताने जारूं कि, कैसे आप अपने Lawa Z53 Android Wear Phone में आप जो है ट्री बटन नैविकेशन सेटिंग को इनेबल कैसे कर सकते हैं, यानि कि On कैसे कर सकते हैं, और इस थ्री बटन नैविगेशन सेटिंग जो है इनेबल करने के बाद इस सेटिंग कैसे काम करती है आज के इस वीडियो में आपको डिटेल में जंकरी बताने वाला हूं तो चलिए आपर जो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने वाइल फोन मे सेटिंग पेज ओपन करना है सबसे नीचे आना है और अब आपको शिष्टम का ही उप्शन मिल जाता है इस दरीके तो आपको नीचे यह थ्री बटन नैविगेशन का ओप्शन दिखाई देगा इसके सामने सरकल बना हुआ है सरकल पे आपको टिक मार्क करना है टिक माक लगाने सेलेक्ट करना है तो आप देखेंगे कि मेरे मुगाईल फोन के सबसे नीचे यहाँ पर जो थ्री बटन होता है बैक बटन होम स्क्रीन बटन ओवर्वीव बटन यहाँ पर एड हो जाएंगे जैसे मैं सेटिंग को इनेबल करूँआ तो आप देखेंगे यह बटन से यहाँ पर Add हो चुक है मेरे मुगाईल फोन के Bottom साइट पर तो आप यह सेटिंग इनेबल करने के बाद यहाँ पर जो थ्री बटन जो है आपके इनेबल कर देता है यहाँ आप आप तीनो बटन यूज कर सकते हैं जैसे बैक बटन से बैक कर सकते हैं nhưng बीच वाले ब वैल का setting page open करना है, setting page open करें और आपको नीचे की side में सब उपर इस सेटिंग का यह option दिखा ही देता है, search setting इसे select करना, अब यहाँ पर आपको search वार में type करना है system navigation, ठीक है system navigation type करेंगे तो आपको नीचे की side system navigation का option show हो जाएगा, तो इसे आपको select कर लेना है, इससे होगा क्या कि आपका mobile phone आपको direct system navigation के इस page में आपको ले कर आ जाएगा और यहाँ पर आपको यह three button navigation को option मिल जाएगा तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका बता दिया इस setting को ढूंडने का